कई बार कुछ गर्वती मैलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान अचानक से उनकी नाभी और उसके आसपास का जो एरिया है उसमें हलका या तेज दर्द मैसूस वो नहीं लगता है जो के उनके गर में पल रहे बच्चे नमस्कार दोस्तों मैं कुस्बूत ओमर एक बद फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटर एक और नई वीडियो में जहां पर आज के बीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी के दूसरी तिमाही के दोरान कुछ गर्बती मैलाओं को अचानक से उनकी नाभी और उसके आसपास के एरिया में हलका या तेज दर्द, खुझली और जलन क्यों होने लग जाती है इसके क्या कारण है और इसे घ अधर पर रहकर गहरेलू तरीके से कैसे ठीक किया जा सकता है जिससे कि गर्म पल रहे बच्चे को भी कोई दिक्कत ना हो और आपकी प्रेगनेंसी भी अच्छी तरह से चलती रहे साथ ही आगे वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि क्या pregnancy के दोरान गर्बती महला के नाभी और उसकी आसपास होने वाला जो दर्द है उससे गर में पल रहे बच्चे को कोई खत्रा हो सकता है या फिर ये नॉर्मल है इन सारी बातों को जानने के लिए आप वीडियो में अंतक बनी रहें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले जिससे मेरे वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए फ्रेंस बेना दे रहे कि यह वो फटा-फट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो देखे फ्रेंस प्रेंगनेंसी की पहली तिमाई यानि कि पहले दूसरे और तीसरे महीने के दोरान आपके पेट पर किसी भी तरह का दबाब नहीं पड़ता है जिससे आपकी नाभी में किसी भी तरह का दर्द या फिर जलन खुजली नहीं होती है लेकिन प्रेंगनेंसी की दूसरी तिमाई यानि कि चौथे पांचवे और छटवे महीने के दोरान आपका गरवास है आपकी नाभी और आपकी ब्रेस्ट की बीच में फैलने लग जाता है जिससे कई बार आपको आपकी नाभी के आसपास दर्द मैसूस हो सकता है और नहीं भी हो सकता लेकिन तीसरी तिमाई के दौरान आपका पेट तेजी से बढ़ता है यानि कि 7-8 और 9 महीने के दौरान आपका पेट बहुत ही तेजी से बढ़ता है आपके बच्चे का आकार भी बढ़ता है जिससे जब आपका बच्चा नाभी के आसपास ही रहता है तो इससे आपकी नाभी पर दबाप पड़ता है और इससे आपकी नाभी में आपको प्लेसेंटा के जरीए infection होने का खत्रा भी बना रहता है तो कि आपका जो बच्चा है वो प्लेसेंटा के जरीए ही आपके सरीर से पोसकत तत्व oxygen और blood लेता है जिससे आपके बच्ची की growth होती है development होता है और आपकी जो प्लेसेंटा है वो आपके नाभी से जुड़ी होती है अगर आप नाभी को खुजाती है तो इससे आपके गर्द में पल रहे बच्चे को बहुत बड़ा खत्रा भी हो सकता है अब जानते हैं कि pregnancy के दौरान कुछ गर्बती मैलाओं को दूसरी तो कुछ गर्बती मैलाओं को उनकी pregnancy की तीसे तिमाई के दौरान उनके पेट में द बढ़ता है तो इस दौरान आपके गर्ब में आपके बच्चे का आकार भी बढ़ता है आपके गर्बा से भी बढ़ता है और आपका जो पेट है उसका आकार बढ़ने लग जाता है जिससे आपके नाभी के आसपास की इस्किन और मास पेस्यों में खिचा बाता है जिससे आपको अपनी नाभी में दर्द की सिकायत भी हो सकती है क्योंकि आपका जो बच्चा है वो आपके नाभी की आसपास ही रहता है और जब उसका आखर बढ़ता है तो जैसे आपके बच्चे का आखर बढ़ेगा और ये आपकी नाभी है जब आपका बच्चे का आखर बढ़े हलचल करता है यानि कई सारी महिलाएं ऐसी है जिने उनकी प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाई पांचवे-छटवे महीने के दौराने उनके बच्चे की हलचल मैसूस होती है जो कि धीरे-धीरे करके साथवे-आथवे महीने की दौरान काफी तेज हो जाती है और नौवा महीना कब्चे की जो हलचल है कभी ज़ादा तो कभी कम हो सकती है तो अगर आपका बिच्चा बहुत ज्यादा हलचल कर रहा है एकटेव ज़्यादा रहता है इससे भी आपकी नावी में दर्ड और खिचाब हो सकता है त्रीसला है प्रेंगनेंसी के दोरान कुछ मैलाओं को हारनि से गर में पढ़ रहे बच्चे पर कोई भी बुरा असर नहीं होता है अगर आप समय रहते डॉक्टर को बता देते हैं तो डॉक्टर कुछ कुछ ट्रीट्मेंट करके, कुछ मेडिसिन्स देकर और कुछ टेस्ट करके, आपकी इस समस्या को दूर कर देते हैं और आपकी बच्चे पर किसी भी तरह का कोई भी बुड़ा असर नहीं होता है इसके बाद अब बात करते हैं कि अगर आपको इन कारणों से आपकी नाभी के असपास दर्द हो रहा है, केचावा हो रहा है, जलन हो रही है तो इसे घरेलू तरीके से तैसे ठीक किया जा सकता है जिससे कि आपको किसी भी मेडिसिन्स को इस्तिमाल ना करना पड़े और आपक करवट लेकर ही सोएं और ज्यादा तर आप कोशिस करें कि आपको लेट करवट लेकर ही सो ना है क्योंकि लेट करवट लेकर अगर आप तोती हैं तो इससे आपके बच्चे तक oxygen, blood की supply और पोसकत्रों की जो supply है वो अच्छे तरह से होती रहती है और आपको भी need काफी क Bend की सखायत भी नहीं हो गो दूसा तरीका है उनके पर्य में कोशिस करें के घर के काम करते समय आप अपने बेलट फर मेनल सपोर्ट का इससे माल करें क्योंकि इससे आपका जो पेट है वो नीचे की तरफ दवाब नहीं जाता है और जब आप बेल्ट बांग लोगे तो आपका जो पेट है वो नीचे की तरफ नहीं लटकेगा और आपकी नाभी में दर्द भी नहीं होगा इसलिए कोसिस करें कि जब भी आपको नाभी में दर्द हो रहा है त तो इससे अपके नावी पर घरसंड होता है, यानि नावी खिसती है, नावी पर दबाव पड़ता है, तो इससे आपको नावी में दर्द की सिकायक भी हो सकती है, इसलिए कोसिस करें कि आप दिले डाले कपड़े ही पहने. चौता तरीका है प्रेगनेंसी के चौते पांचे महीने के दोरां से ही आपको अपनी नाभी में हल्की एक दो बूंद है कोकोनेट ओयल या फिर आपको सुद्ध सरसों के तेल की एक दो बूंद है दिन में दो से तीन बार अपनी नाभी में डालते रहना है एक तो इससे आपकी नाभी में खुजली जलन नहीं होगी, आपकी नाभी में नमी बनी रहेगी और आपको नाभी में दर्द की सिकायत भी नहीं होगी इसलिए कोसिस करें कि प्रेगनेंसी के दोरान आपकी नाभी में खेचाव ना आए, दर्द ना हो, खुजली ना हो इसके लिए आप चौते पांचे महीने के दोरान से अपने पेट के आसपास की जो स्किन है उस पर अच्छा मौशुराइजर, लोसन और वायो ओयल का इस्तिमाल भी कर सकती है वाय ओयल नहीं तो आप एलोवेरा जेल का इस्तिमाल भी कर सकती हैं, कोकोनट ओयल का इस्तिमाल भी कर सकती हैं, क्योंकि अगर आप पेट बढ़ने से पहले ही अपने पेट पर इन सारी चीजों का इस्तिमाल करते रहते हैं, तो जब आपके पेट में खेचाव आएगा, आप अगर यह वीडियो आपको helpful लगी है पसंद आती तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और लेटिप्स में सेयर करना ना भूलें साथी मुझे कॉमेंट में जरूर बताएं कि क्या आपको भी प्रेगनेंसी के दोरान अपनी नाभी के आसपास दर्ड जलन या खुजली की सिकायक हो रही है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेट करना ना भूलें जिससे मेरे वीडियो की नोटिपिकेसन आपको मिलती रहें तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स टाइम एक नई वीडियो में नई जानकारी की साथ तब तक के लिए खुश रहें स्वस्त रहें और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से इंजॉय करें धन्यवाद